कि सिमसा माता के दरबार में घर से अर्जी कैसे लगाई जा सकती है कि आपके शरीर में कोई बंधन ना रहे। माता रानी आपको सपने में किसी भी रूप में आकर फल दे सकते हैं। अगर आप ऐसा कर लेते हो तो आपका जो स्वप्न है वो निष्क्रिय हो जाएगा। हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पे। मेरा नाम है नरेश ठाकुर और आप देख रहे हो NareshThakur Vlogs। मेरी पिछली सिमसा माता की वीडियोस में एक सवाल बहुत बार आप लोगों ने कमेंट करके पूछा कि सिमसा माता के दरबार में घर से अर्जी कैसे लगाई जा सकती है। आज की इस वीडियो में मैं आपकी इसके रिलेटेड बिल्कुल हेल्प करूंगा। सबसे पहले जो मेरे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और सिमसा माता से जुड़ी और अपडेट जानने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। वीडियो शुरू करने से पहले कमेंट बॉक्स में माता सिमसा का जयकारा लगाना ना भूलें। नए सब्सक्राइबर्स या नए लोग जो मेरे चैनल पे आए हैं, मैं उनको बताना चाहता हूं कि सिमसा माता को संतान दात्री के नाम से जाना जाता है। सिमसा माता का मंदिर हिमाचल प्रदेश के जिला मंडी के सिमस गांव में स्थित है। यह गांव तहसील लड़ भडोल में पड़ता है। इसी सिमस गांव के नाम से माता सिमसा का नाम सिमसा पड़ा। सिमस गांव में माता सिमसा का भव्य मंदिर बना हुआ है। सिमसा माता के मंदिर की हिस्ट्री और सिमसा माता की महिमा की वीडियो मैंने पहले ही बनाई हुई है। आप मेरे चैनल में जाकर उन वीडियोस को चेक कर सकते हो। सिमसा माता के मंदिर में जब भी कोई निसंतान दंपति आता है तो माता उनकी झोली अवश्य भरती है। बस उसके लिए माता पर भरोसा रखना होता है। वैसे तो नवरात्रि में माता सिमसा के मंदिर में बच्चे के लिए धरना दिया जाता है और माता रानी उन औरतों को स्वप्न में फल देते हैं। अब कई औरतें ऐसी भी होती हैं जो नवरात्रि में माता के दरबार में बच्चे के लिए नहीं आ सकती हैं, तो वो लोग निराश ना हो। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि सिमसा माता के दरबार में घर से अर्जी कैसे लगाई जा सकती है। अगर आप माता के दरबार में आ सकते हैं तो आप माता के दरबार में आकर अर्जी लगाएं। अगर नहीं आ सकते हैं तो आप घर से भी अर्जी लगा सकते हैं। घर से अर्जी लगाने के लिए आपको करना ये है कि आपको मंगलवार के दिन, जैसा कि आपको पता है माता रानी का दिन मंगलवार ही होता है, तो अर्जी भी आपको मंगलवार के दिन ही लगानी होगी। जिस दिन मंगलवार हो आप उस दिन घर का सारा काम खत्म करके रात को खाना खा के जब आपके सारे काम खत्म हो जाए, मतलब एक बार आपने माता का ध्यान कर लिया तो उसके बाद आपने कोई काम नहीं करना है। सबसे पहला काम आपको ये करना है कि जो भी गहने आपने पहन रखे हैं, कान के और नाक के छोड़ के बाकी जो गहने आपने पहन रखे हैं बिंदी तक, वो सब आपको उतार देने हैं। गहने उतारने का ये मकसद होता है कि आपके शरीर में कोई बंधन ना रहे।
आपके शरीर में अगर कोई धागा पड़ा है तो उसको भी उतार दें। गहने उतारने के बाद आपको पेटीकोट या घघरी डाल लेना है या आप नाइटी भी डाल सकते हो। कई घरों में घघरी या पेटीकोट नहीं होता है तो आप नाइटी डाल के भी सो सकते हो। ये सब करने के बाद आपको नेक्स्ट काम ये करना है कि आपको अपने बाल खोलने हैं और उनको खुले छोड़ना है। उसके बाद आपको एक चटाई या कंबल लेना है और उसको नीचे बिछा देना है। फिर आपको एक लोटे में पानी भरकर लाना है और उसको आपने वहाँ रखना है जहाँ वो चटाई आपने बिछाई हुई है अपने सिराने के पास। फिर आपको एक धूप जलाना है, धूप को भी आपको लोटे के पास लगा देना है जहाँ पे आपका सिराना होगा वहाँ पे। एक और चीज़ आपको ध्यान रखना है कि आपने सिराना बिल्कुल नहीं लेना है। आपने बिना सिराने के, बिना पिल्लों के सोना है। गहने उतारने, चटाई बिछाने, उसके बाद आपने लोटा रख लिया, उसके बाद धूप लगा लिया, आपने बाल खोल लिए, आपने घघरी पेटीकोट पहन लिया। इसके बाद आपको क्या करना है कि आपको अपने बिस्तर में बैठ जाना है, जहाँ पे आपने चटाई बिछाई है वहाँ पे आप बैठ जाओगे। इसके बाद हाथ जोड़कर माता सिमसा का स्मरण करते हुए आपने माता सिमसा से प्रार्थना करनी है कि माता, मैं बहुत दुखी हूँ, मैं आपके दरबार में आकर अर्जी लगाना चाहती हूँ, परंतु किसी कारणवश मैं नहीं आ सकती। आप मन में वो कारण भी बता सकते हो जिस कारण आप मंदिर नहीं जा पा रहे हो अर्जी लगाने के लिए। फिर जो भी मनोकामना आप मांगना चाहते हो वो मांग ले और कहें कि आप मुझे फल दें और मेरी सूनी गोद को भर दें। और ये भी कहें कि माता रानी, जब भी मेरे घर में बच्चा हो जाएगा मैं बच्चे को लेकर आपके दरबार में आपके दर्शन करने के लिए आऊंगी। प्रार्थना करने के बाद आपने वहीं चटाई पर सो जाना है और आपने माता का ध्यान लगाते हुए सोना है। माता रानी आपको सपने में किसी भी रूप में आकर फल दे सकते हैं, जैसे कि आपकी सास, पड़ोसन, किसी बच्ची के रूप में आकर दर्शन दे सकते हैं। और वो फल भी कुछ भी दे सकते हैं, जैसे कि आपका कोई ट्रेडिशनल फल हो, या सेब दे दिया, केला दे दिया, मटर दे दिया, या घिया दे दिया, या आलू दे दिया, या लौकी दे दिया, कोई भी फल आपको दे सकते हैं, या आपके लोकल जो भी फल होता हो वो भी दे सकते हैं, या मिर्ची दे देते हैं कई बार। तो इस तरह का कोई भी फल आपको दे सकते हैं। स्वप्न आने के बाद आप अपने घर में बता सकते हैं कि आपको क्या सपना आया है। स्वप्न होने के बाद आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी आपको स्वप्न में दिया है उसका आपने बिल्कुल स्ट्रिक्टली परहेज करना है। उसको आपको जो भी आपको फल दिया है, मान लो सेब दिया है, तो सेब ना तो आपने किसी को देना है, ना सेब आपने किसी से लेना है, ना सेब आपने खाना है। सेम आपके पति के लिए ये अप्लाई होगा, आपके हस्बैंड के लिए अप्लाई होगा। ना वो किसी को देंगे, ना किसी से लेंगे, ना उन्होंने खाना है और ना ही सेब किसी को देना है। मतलब लेना देना तो बिल्कुल ही नहीं। आप अवॉइड करें कि सेब आप घर में भी ना लाओ, या सेब से बनी हुई कोई भी चीज़ आपने नहीं खानी है।
अगर आप ऐसा कर लेते हो तो आपका जो स्वप्न है वो निष्क्रिय हो जाएगा, मतलब वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा। कई लोगों का ये डाउट रहता है कि जो फल या सब्जी हमें दी है तो एक बार बच्चा हो गया तो क्या उसके बाद हम उसको खा सकते हैं? नहीं, एक बार जब बच्चा हो गया, होने के बाद आपने पहले मंदिर जाना है, मंदिर में जाने के बाद आपने वो फल या सब्जी मंदिर में अर्पित करनी है माता रानी को, उसके बाद आप उसको खा सकते हो। उससे पहले आपने ना उसको छूना है ना किसी को देना है। ये तो बिल्कुल स्ट्रिक्ट नियम है, ये इसका पालन आपको करना ही करना है। कई बार ऐसा भी होता है कि आपको सपना नहीं आया तो आपने घबराना नहीं है। हो सकता है आपकी भक्ति में थोड़ी कुछ कमी रह गई हो तो माता रानी ने आपको फल नहीं दिया, पर ये उपाय आप दोबारा कर सकते हो। अगले मंगलवार को, उसके अगले मंगलवार को आप कर सकते हो। या अगर नहीं आ रहा है सपना तो आप मंदिर आ सकते हो, मंदिर में आके धरना दे सकते हो, माता के दरबार में आपको स्वप्न आ जाएगा। हाँ, एक और चीज का आप ध्यान रखें कि आपको धरना सिर्फ मंगलवार के दिन ही देना है, बाकी दिन ये धरना नहीं लगेगा। और सुबह होते ही आपको बिस्तर उठा लेना है, सिर्फ आपको मंगलवार के दिन ही धरना देना है, बाकी दिन नहीं देना है। हाँ, मंदिर में चार पांच दिन औरतें सोती रहती हैं, पर वो मंदिर है और नवरात्रे होते हैं तो वहां पे औरतें सो सकती हैं। घर में सपना आने के बाद आप मंदिर में फोन करके माता के दरबार में हलवे का भोग भी लगवा सकते हो। मंदिर के पुजारी का नंबर मैं अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से नंबर लेके उनको कॉल कर सकते हो और अपना भोग लगवा सकते हो। और हाँ, अगर आप सिमसा माता के मंदिर में आना चाहते हो तो उसके रिलेटेड मैंने वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है, उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से उन वीडियोस को चेक कर सकते हो। सिमसा माता बहुत ही दयालु है। अगर आप सच्चे मन से सिमसा माता के दरबार में अर्जी लगाते हो तो सिमसा माता आपको जरूर फल देंगे और जरूर आपकी गोद भरेंगे। तो अगर आपने अभी तक सिमसा माता का जयकारा कमेंट बॉक्स में नहीं लगाया है तो सिमसा माता का जयकारा लगाएं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, इस वीडियो से कुछ वैल्यू मिली हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे जो आने वाली वीडियोस है उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। Thank you, bye bye.